ट्रेन में सफर करते समय पट्री किनारे लगे इस एलमुनियम बॉक्स को तो आपने जरूर देखा होगा लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है ये बॉक्स पट्री किनारे क्यों लगाई जाते हैं और इसका काम क्या होता है दरसल दोस्तो रेलवे ट्रेक किनारे लगे इस बॉक्स को एकसल काउंटर बॉक्स का आ जाता है और इसे हर तीन से पाँच किलोमेटर के दायरे में लगाये जाता है बतादे इसके अंदर एक ऐसी डिवाइज लगी होती है जो सीधे ट्रेन की पट्रियों से जुड़ी होती ह जो ट्रेन के पईयों में लगे एकसल को गिनता है और ये हर पाँच किलोमेटर के बाद ट्रेन के एकसल को गिनता है जिससे ये पता लगाये जा सके कि जितने पईयों के साथ ट्रेन से निकली थी आगे भी उतने पईये है की नहीं वाई अगर ट्रेन में कोई हादसा हो जा तो यह डिवाइस गिंती करके तुरंत रेलवे को इनफर्म कर देता है तो अगर यह जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें